नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे UP TGT PGT भर्ती 2022 की, और इस भर्ती में, इस परीक्षा में जितने भी प्रकार के बदलाव की चर्चाएँ हैं उसको लेकर के भी चीज़ों को समझने वाले हैं। इसके अलावा नवोदय विद्यालय से भी एक नया विज्ञापन देखने को मिल रहा है जिस पर आवेदन चल रहे हैं गैर शैक्षणिक पदों के लिए, इसको भी समझने वाले हैं। तो जो भी छात्र चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर सकते हैं इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की भर्तियों में हो रहे बदलाव के बारे में, तो इसमें जो सबसे पहला बदलाव आता है वो आता है सामान्य ज्ञान के शामिल होने को लेकर के। और जो ये बदलाव है जो हाल ही में अभी एक ड्राफ्ट वायरल हो रहा है, इससे पहले सामान्य ज्ञान की चर्चाएँ थी। इस ड्राफ्ट की तो हम यहाँ पर बात बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि इसमें कोई भी सत्यता है नहीं है, और सत्यता भी है तो अभी ये नियमावली नहीं बनी है, इसलिए हम यहाँ पर जो हाल ही में आ, आ, यहाँ पर जो प्रारूप वायरल हो रहा है इसकी बिल्कुल बात नहीं करेंगे, आ, चाहे इसमें आयु सीमा वाला बदलाव हो या फिर जितने भी यहाँ पर अन्य प्रकार के बदलाव हैं इस पे हम बात नहीं करेंगे। लेकिन इससे पहले सामान्य ज्ञान में सामान्य ज्ञान को शामिल होने को लेकर के जो शिक्षा सेवा चयन आयोग का यहाँ पर जो है अधिनियम वायरल हो रहा था, उसमें भी यहाँ पर ये चर्चाएँ थी कि समस्त भर्ती परीक्षाओं में सामान्य ज्ञान को भी शामिल किया जाएगा। जैसे कि यहाँ पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में देखने को मिलता है, चाहे वो यहाँ पर जो है एलटी ग्रेड की हो या फिर जीआईसी लेक्चरर की हो। तो आखिर जो यहाँ पर ये शामिल होने जा रहा है, जो यहाँ पर सिलेबस में जो यहाँ पर बदलाव देखने को मिल रहा है, ये कब से लागू होगा, ये भी अपने आप में एक सबसे बड़ा यहाँ पर जो प्रश्न है ये बन जाता है। तो देखिए, मैं आप सभी को इसके रिगार्डिंग बता दूँ कि जब भी यहाँ पर कोई विज्ञापन जारी होता है किसी भी परीक्षा का, तो यहाँ पर जो वो भर्ती यहाँ पर संपन्न होती है वो आ, वो भर्ती उसी विज्ञापन के अनुसार संपन्न होती है। अगर बीच में ऐसा कोई बदलाव होता है तो यहाँ पर जो है नए आयोग को भी मालूम होना चाहिए कि इसका जम करके विरोध होगा। क्योंकि जो यहाँ पर समस्त अभ्यर्थी थे, जो यहाँ पर तेरह लाख बीस हजार अभ्यर्थी थे, ये आपके नए विज्ञापन के बारे में नहीं जानते थे तब जब इन्होंने आवेदन किया था, जब इन्होंने अपनी तैयारी स्टार्ट की थी। सबसे बड़ा यहाँ पर मुद्दा ये हो जाता है। तो आप इसके लिए निश्चिंत रहिए, अगर विज्ञापन यहाँ पर 2022 में निकला है तो परीक्षा भी उसी के अनुसार होगी। वहीं इसके बाद अगर हम यहाँ पर बात करें नवोदय विद्यालय समिति को लेकर के, तो नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से आपको एक यहाँ पर विज्ञापन देखने को मिल रहा है गैर शैक्षणिक पदों पर। यह भर्ती एनटीए करवाने वाली है नेशनल नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा। 30 अप्रैल तक इसको लेकर के आवेदन लिए जाएंगे, आवेदन स्टार्ट हो भी चुके हैं। कौन कौन से पद हैं, तो जितने भी पद हैं नॉन टीचिंग पोस्ट के ही हैं। देखने को मिलता है फीमेल स्टाफ नर्स एएसओ की भर्ती है। इसके अलावा junior translator officer, legal assistant, stenographer, computer operator, catering supervisor, junior secretariat assistant headquarter में और यहाँ पर आरओ कैडर में, junior secretariat assistant JNV cadre में, और जो है इलेक्ट्रीशियन कम यहाँ पर प्लम्बर के भी इसमें पद हैं, लैब अटेंडेंट के पद हैं, मेस हेल्पर और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस के भी पद इसमें शामिल हैं।
तो ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।